अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है ग्रम्या सोचें आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबु बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टैली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्ध्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियो को एक-एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टेली के इस वीडियो सिरीज के आज के अधाय में आप जानेंगे बैलन्स शीट क्या है और ट्राइल बैलन्स के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वारी वीडियो में आपने देखा कि ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट क्या होता है और ट्राइल बैलन्स शीट के आधार पर उन्हें कैसे बनाया जाता है capabilities के खाते बचे हैं, इनका हमने एक नया trial balance बना लिया है, आईए अब हम trial balance से एक एक करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं, पर उससे पहले हम balance sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं, balance sheet एक निश्चित तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा statement है, जिसमें एक और व्याफसाई की पूंजी यानि capital और दायत्वों यानि liabilities को तथा दूसरी और संपतियों यानि assets को एक निश्चित प्रारू और क्रम में दर्शाया जाता है, इसे प्रायव वर्ष समाप्ति पर आया जाता है, आए हम इसके कुछ मुख्य बाती समझ लेते हैं, अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहाँ debit और credit ऊपर लिखा होता था पर balance sheet में इस तरह नहीं लिखा जाता है, इसमें left side में liabilities के सभी खाते और right side में assets के सभी खाते एक निश्चित क्रम में लिखे जाते हैं, आया अब हम trial balance से एकेंग करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं यह देखिए हमने trial balance से सभी खातों के balance ले लिए हैं, आये अब चिप्था यानी balance sheet देख लेते हैं इस balance sheet से हमें अपनी पूरी आर्थिक स्थिती की जानकारी प्राप्त हो रही है, जैसे हमें किसे क्या देना हैं, किसे क्या लेना हैं और वर्तमान में हमारी पूंजी बढ़कर या घटकर अब कितनी हैं टैली में अब ना तो हमें खातों को क्रमानुसा लिखना होता है और ना ही balance sheet बनानी होती है, टैली ये काम अपने आप करके हमें दे दिता है इस वीडियो सिरीज के प्रारंब से लेकर अभी तक की वीडियो में हम ये देखा कि manual accounting किस तरह होती थी और अब टैली ने उसे कितना असान कर दिया है साल गर टैली में सिर्फ voucher entry करो और साल के आखिर में trading and profit and loss से संबंदित कुछ entries करो, शेश सभी काम अपने आप हो जाते हैं इसी के साथ टैली हमें website को अच्छे से चलाने के लिए अनेक reports भी प्रदान करती है, साथ ही टैली में ये सुधाब भी है कि हम जब चाहें तब हमारा profit and loss statement बनेशी देख सकते हैं इस वीडियो के बाद वाली वीडियो से हम टैली में काम करना शुरू करेंगे